अक्के भईया खाँ अक्के भईया खाँ मुझाट जाओ भईया सब मुसी मुसी हेलो एवरिवन कैसे हो आप सब आप सब भी ठीक होंगे ये वीडियो मेरी बहुत पहले की है इस वीडियो को मैंने 8-9 दिन पहले यारिट कर दिया था बस डालनी पाई आप जानते हैं क्यों नहीं डाल पाई जब मैंने वीडियो एडिट की थी उसके अगले दिन ही इतना बड़ा हास्था हो गया कि बस फिर तो मुझे होसी नहीं रहा कुछ भी करने का तो अभी मैं इस वीडियो को अफिर तक अभी शेयर करने रहा है में जा तुन काम इसेस्ट केंथ युडियो मतर्य में रिप थी युडियों लुडि सीट का वेडिया जासा ट्न जासी है स्थी आफर कन वी ईतनी बन्लड़ां सेह तांधा पैसओ कर प्रमदकिकन देलेागे अरीकादी कि अई हमें कि घुक मुन से हमें... कैरा है है कैरा हमें... कैंने हैं??? हुई गन्याव यसमय है हुई छाओट भ्याव रड़ कि लूड़िव ल्गेशस अईनाओ मेरागी लेशस अज़े हुई जट एमेश अज़ेख कि लुदे पन्याव , सब्सक्राइब तो यह साड़ी दीदी फोल लगाने के लिए दे रही है दिखारी थी कैसी लग रही है अच्छी भी लगे गी या नहीं यह हमारी बड़ी बुएजी है और अभी सुबह का टाइम था मम्मी ने पूजा किया है तो नंदलाल जी भी यही पे बैठे हुए है इनको अभी अंदर बिठा देंगे क्योंकि बंदर कड़ लगता है बार ज्यादा देर हम बार नहीं बिठाते इनको पूजा करने के बाद फिर अंदर बिठा देते हैं कमरे में अभी चलते है नीचे नीचे भी साफ सुफाई करनी है क्योंकि कल फिर मैंमान आएंगे दीदी को लेने के लिए उथ्धिन दी दिग तो अभी यहां पर बहुत बुरा हाल था है शाधी से पहले दोया था अंडे तब से धुला भी नहीं यह करके तो सब कुछ पूस बहुत मेंथ लगेगी धूने भीगो क्या मेंने मोटर बंद करवा दिया था कि पहले मैं इसको बुरुष से साफ कर लेती हूं उसके बाद में चला देना पानी पसो के नीचे तो धो दिया मैंने इधर भी और अधर भी बस अब चोक में धो देनी और गयाली में भी दोना है तो हालत आप देखी सकते हैं कितनी बुरी हालत है नीचे की अब की बार तो बहुत दिन हो गए धोए हुए इसको तो बहुत देर लगेगी साफ करने में आज तो पूरा दिन सफाई सफाई में जाने वाला है नीचे सफाई करके आई थी तो फिर उपर लगी थी किचन को तो मैंने अच्छे से क्लेन करके और धो के बंद कर अभी बार सारे तैल्स को मैं पहले सरव से साफ कर जीए बरूस से रगड रगड के बहुत गंदी हो रही है और उपर मैंने जब से साधी हुई है तब से दो तीन बार धो लिया सरफ डाल डाल के पर फिर उसे गंदा हो जाता है पता नहीं कितने पुरी आरत रहेगी और वै बाथरोम की भी करनी है बाथरोम की भी बहुत बुरी हालत हो रही है तो वहां की टैल्स भी साफ करनी है और मुझे सामके चार तो बजगे और अभी पता नहीं कितना टाइम ओल लगेगा बीच में थोड़ी थोड़ी सी क्लीनिंग तो कर ली थी पर आज मैं ज़्यादर करनी है अराम से करो या फिर जल्दी करो और अभी मम्मी ने भी कलाकन जमा दिये हैं देदी के लिए इनको जमा देंगे रात रात में ये भी अच्छे से जम के और टाइट से हो जाएंगे नहीं तो फिर मुलायम मुलायम से रहते हैं तो अभी इनको थाली में करके घी लग पर बस डालनी पाई डालने का मौका नहीं मिल पाया और मौका क्यों नहीं मिल पाया वो सब आप जानते ही हैं वैसे तो बस बहुत ही बड़ा दुख से गुजर रहे हैं पर क्या करे काम तो सभी करने पड़ते हैं कि दो कि दिदा लो जो मिल पाया और मौका यादी करें पाया वन्भाइं पाया याजय मिल पाया वो बड़ाएं अड़ते हैं एक बार कपड़े दो पैर को धूल गई थे और अभी फिर से मसीन लगाई है क्योंकि बहुत सारे कपड़े हो रहे हैं अभी धोलेंगे फिर कल तो टाइम नहीं मिलेगा मैं आएंगे तो अभी फिर से मसीन लगा लिए थी जो थोड़ी से कपड़े ओ रहे थे वो अब धोके ड्राइ करके रख देंगे और फैला देंगे कल क्योंकि अब तो रात हो गई है वैसे भी नहीं सूखने वाले कला कंद भी जम चुका है मम्मी ने उनके पीस काट के अलग कर लिए है और अभी इनको डबो में लगा दिया है क्योंकि जितना काम आज खतम होगा उतना ही करेंग है क्योंकि बच्चों वाला घर है बच्चे ऐसे ही हैं एक एक पीस तो मांगेंगे ही वो भी खाने के लिए उनको तो बनते ही दिखता है कि अम्मा ने मिठाई बनाई है हम भी लेंगे यह वीडियो अगले दिन मोर्निंग की तो अभी साज तैयारियों में लगे हुए हैं महमान अभी तक नहीं आए तो पहले मैं मिक्स सबजी में छोक लगा रही हूं और यहां पर मैंने आलो भी उबाल के उनको छील के और मिक्स करके रख लिया है सारे मसाले डाल के मटर मोनिका ने उबाल दी थी और इधर मोनिका ने छोक भी तयार कर रखा है इसको मिक्स में पीस ना है सबजी मोनिका नहीं काटी है कुछ मैंने हैल्प करवाई है दोनों इलगे हुए हैं किचन में और अभी जो हमने पिठी तयार की है इसके बनाएंग के रख लूँगे एक एक बार और फिर जब वो आएंगे तब उनको गरम करकर के दे देंगे दूबारा फ्राइब करके तो पहले मिक्स सबजी को छोक लगा दिया है और अभी मैं तल जी हो पकोडे ब्रैड पकोडे इनमें मैंने पिठ्ठी बर बर के और बेसन का घोल जो मैं मैंने इनको फ़राई कर लिया और एक बार और करने पड़ेंगे अभी तो मैं इनको हलका सा ब्राउन होने पर ही निकाल लिया हूं जब महमान आ जाएंगे उनको दोबारा गरम करके दूँंगी अच्छे से फ़राई कर Krisण कर करूंकब 3D दोबारा फ़राई करूंगी तो अभी जो थोड़ से बरतन है उनको साफ कर लेंगी डॉली दीदी भी नास्ते की तयारी कर रही है ट्रे वगएरा सब बरतनों को सैट कर रही थी जिन में नास्ता देंगे और खाना देंगे तो सारी तयारिया पहले करके रख लेंगे मैं मान आने वाले हैं बस थोड़ी बहुत देर में मुहां से तो चल दिये हैं वीडियो वैसे मैं सोची थी कि इसको बाद में डाल दूँगी पर फिर ज्यादा दिन हो जाएंगे बीच बीच में जो किलिफ होती हैं उनको मैं डिलीट करती रहती हो डिलीट करने से एक किलिप तो मेरी इसमें से मिस हो गई जो मैंने इसमें एडिट कर रखी थी वो मुझे डिलीट हो गई फिर मुझे बस वो डिलीट करने पड़ी तो इस वज़े से मुझे वीडियो बीच में डालने पड़ रही है क्योंकि फिर कुछ किलिप्स डिल यंगी उनकी तो हुली से पहले ही आएँगी बो और मैंने कुछ ब्रेट पकुड़े बनाए हैं। ब्रेड थोडह एक डएड खताम हो गया फिर मैंने गौल होरा दिया होथे तो आप किducन की अहलत देखा है। सब कुछ बिख्रापड़ा हुआ है अब तो कुछ भी समेटने में नहीं आएगा जब मेहान नास्ता कर लेंगे उसके बाद थोड़ा बहुत सामान हलका होगा यहां से सारा काम आराम से हो रहा है क्योंकि बच्चे स्कूल गए हुए है नहीं तो भी आफ़त मचाते हैं थोड़ी सी मैं बना रही हूँ सुजी की खीर मैंने इसमें घी डाल दिया था और चान करके सुजी भी डाल दिया थोड़ी से तो अब इसको भून लेती हूँ जब तक कि ब् बारा फ्राइ कर रहे हूं पकोड़ों को साथ के साथ दो दो काम कर रहे हूं खाने की भी तैयारी और नास्ते की भी तो अभी मैंने इसमें मखाने भी डाल दिया सुझी में मखाने भी सुझी के साथ साथ भूल लूगे और जब ब्राउन हो जाएंगे इसके बाद इसमें तो सब कुछ तयार है वस महमानों को अभी हमने नास्ता कराने के लिए सामान सारा तयार कर दिया है नास्ता कराने के लिए सारा समान मेज पे लगा देंगे भी गर्म गरम पकोड़े भी चाय बनानी है वैसे भी चाय नी बनी चाय बननी रख देती हूं पहले इस वाले गैस प का है नाश्ते में सेव है बिसक्ट है नमकीन yeah. मैंक है और जो ममी ने कलाकंद बनाए थे वह पकोडे हैं तो यह अना शतर हो गया है आप सब भी आ जाएए आप सब भी नास्ता कर ल सात में किसी कि कमी तो नहीं है प्लीज कमेंट करके जरू बताईएगा बस अभी चाय रहा रही है चाय भी आ जाएगी चाय गरम होने लग रही थी क्योंकि फिर ठंडी हो जाती है और अभी मुझे भी सब्जी तो सब बन गी है पनीर रहा है बस पनीर बना दूँगी पनीर बनाने के बाद फिर मैं पनीर में च्छोंक लगा दूँगी पनीर भी मैंने काट लिया है सोरी मैंने नहीं काटा डोली दीदी से कटवाया है इसके पीस मैंने डोली दीदी से करवाया है पनीर के तो सारे सुखे मसाले भी आड़ कर दिये च्छोंक हमारा तयार है अभी इसमें मैंने टमाटर ज फिर बात में जब यह खदक जाएगा इसमें उबाला जाएगा तब पनीर डालूंगी तो अभी मैंने इसमें थोड़ सा मावा भी डाल दिया है मावा रखा हुआ था कलाकंद बनाए थे उसी में से रख लिया था थोड़ सा मावा पनीर के लिए तो अभी मैंने इसमें मावा डाल दूँगी जो मटर मैंने पहले युबाल ली थी तो मटर डालने के बाद इसको फ्राइ करके मैंने इसमें पानी डाल दिया और पानी एड़ करने के बाद अभी इसे मैं चलाती रहूंगी थोड़ी देर जब तक के मिक्स ना हो जाए अच्छे से तो अभी इसी के साथ मै वीडियो का भी यहीं पर एंड कर दी हूँ अगर वीडियो आप सुब को पसंद आई हो तो लाइक कीजेगा अगर अभी तक चैनल को सबस्क्राइब ने किया है तो चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजेगा और मुझे कमेंट करके बताईएगा तो चलिए अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई अपना ख्याल लखिए और प्लीज मेरी ऐसे ही वो करते रही है मदद मुझे सपोर्ट करते रही है मत बढ़ाते रही है